इतनी खुशी थी, लोकतंत्र पे जो है ना भरोसा था, जो मुझे लगा जो चुनाव आयोग ने इस चुनाव को वाराणसी के अंदर जो है खेल बना दिया यार, खेल बना के रख दिया है।
उत्तर प्रदेश की वाराणसी लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने वाले कॉमेडियन श्याम रंगीला का पर्चा निरस्त कर दिया गया है। जांच के बाद श्याम रंगीला का पर्चा खारिज हुआ है। वहीं पर्चा निरस्त होने के बाद श्याम रंगीला ने कहा कि यही हमारा उद्देश्य था कि हम आप लोगों को बता सके कि देश का लोकतंत्र कितना खतरे में है। वहीं भावुक होते हुए श्याम ने आगे बताया कि मैं हंसाने वाला कलाकार हूं, लेकिन आज कुछ भी कह पाने की स्थिति में नहीं हूं।
ये मोदी जी एक्टिंग करते होंगे रोने की, मैं रोना चाहता नहीं हूँ, मेरे को आ रहा है लेकिन मैं रोना चाहता ही नहीं हूँ, ठीक है। मैंने ये चीज़ देखी है, लोकतंत्र की जो हत्या है ना वो आज मैंने देखी है, वो माहौल मैंने बनते देखा है। अब जब
देश की सबसे चर्चित सीट वाराणसी से श्याम रंगीला ने नामांकन पर्चा दाखिल किया था। उन्होंने बताया कि हमने सभी कागजात और आवश्यक विषयों का ध्यान रखते हुए नामांकन किया था, लेकिन आज हमें अवगत कराया गया है कि आपने नामांकन के दौरान ली जाने वाली शपथ पूरी नहीं की, जिस वजह से आपका नामांकन पर्चा खारिज कर दिया गया है। नामांकन खारिज होने के बाद श्याम रंगीला ने मीडिया से कहा, मेरे जैसे लोगों को पता नहीं होता, ये प्रशासन का काम होता है। उन्होंने मेरे लिए कुछ नहीं किया, बस डिपॉजिट राशि ली और चार पर्ची देकर बाहर भगा दिया। हमें लगा कि हमने नामांकन जमा कर दिया, बाहर आकर देखा तो एक चीज की कमी लगी। हम दोबारा गए तो डीएम साहब ने पुलिस वालों से फटकार कर हमें भगवा दिया।
डीएम साहब ने आते ही बोला, ये यहाँ पे कैसे पहुँच गए, पिकनिक स्पॉट है ये, पिकनिक मना रहे हो क्या यहाँ पे, यहाँ कैसे पहुँचे तुम लोग? फिर हमारी बात तो सुनी नहीं, उससे पहले पुलिस वाले जो अधिकारी थे उनको बोला नौकरी चली जाएगी तेरी, ध्यान दे ले अब इस पे, निकाल इनको बाहर यहाँ से।
श्याम रंगीला कहते हैं, हम नेता दिखते ही नहीं हैं, नेता वो होते हैं जो आए और पांच मिनट में नामांकन दाखिल करके निकल जाते हैं। हम तो आम आदमी बनकर लड़ने निकले थे, जिसमें हमारी मैदान के अंदर, लोकतंत्र के अंदर की एंट्री भी नहीं हो सकी। ये हाल है देश के चुनाव आयोग का। श्याम रंगीला ने इस पर ट्वीट कर भी, के भी कहा है, वाराणसी से नहीं लड़ने देंगे, ये तय था, अब साफ हो गया है। दिल जरूर टूट गया है, हौसला नहीं टूटने दूंगा। आप सबके सहयोग के लिए शुक्रिया। दोस्तों आपको बता दें, श्याम रंगीला इससे पहले भी नामांकन दाखिल करने को लेकर काफी मशक्कत करने का दावा करते रहे थे। चौदह मई की रात को श्याम रंगीला ने आखिरकार नामांकन दाखिल किया, जो अब रिजेक्ट हो चुका है।
गोदी पत्रकारिता के जमाने में निष्पक्ष रिपोर्टिंग किसी चुनौती से कम नहीं। हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।